Hello friends, welcome to Beena's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं Rajma Ki sabji. इस सब्जी को हम बिना प्याज और बिना लहसुन के बनाने वाले हैं। ये सब्जी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो इस Rajma Ki sabji को बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी राजमा ले लिया है। तो ये राजमा जो है बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, वरना ये बॉईल होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है। तो इसे हमने दो से तीन बार अच्छी तरह से पानी से धो लिया था और रात भर इसे पानी में इस तरह से सोक कर लिया है। ये अच्छी तरह से सोक हो चुकी है। तो अब हम एक प्रेशर कुकर लेंगे और इस राजमा को हम प्रेशर कुकर में डाल लेते हैं। इसी पानी का हम यूज़ करेंगे बॉईल करने के लिए भी। अगर आपको इसमें पानी थोड़ा कम लग रहा है, थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा डाल सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। राजमा डूब चुका है, आप देख सकते हैं। उतना ही पानी हम इसमें डालेंगे। और यहाँ पे हमने स्वाद अनुसार थोड़ा नमक डाल लिया है। कुछ मसाले डाल लेते हैं। तो एक तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, दो हरी इलायची। हरी इलायची को हमने थोड़ा सा खोल लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह बड़ी इलायची का यूज़ कर सकते हैं। अब हम इस प्रेशर कुकर को बंद कर देते हैं और एक सीटी हाई फ्लेम पे आने देंगे और उसके बाद फ्लेम लो करके हम इसे 10 मिनट तक पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे जो राजमा है वो अच्छी तरह से बॉईल हो चुके हैं, प्रेशर निकल चुका है। तो ये देखिए राजमा जो है वो अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब इसमें हमने जो भी खड़े मसाले डाले थे उसे भी हम निकाल लेते हैं, ताकि जब हम सब्जी बनाएं और जब हम इसे खाएं तो ये मुंह में ना आए। तो कढ़ाई में हमने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच ऑयल गरम कर लिए हैं। आधा छोटा चम्मच हमने इसमें जीरा डाला है, दो पिंच हींग डाल लेते हैं, एक इंच अदरक को ग्रेट करके हमने इसे लो फ्लेम पे पका लिया है। तो ये अदरक भी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चार टमाटर का पेस्ट। चार पके हुए टमाटर को हमने काट करके मिक्सर में डाल लिया था और उसे पीस लिया, इसका ये पेस्ट है तैयार हो चुका है। तो इसमें हमने थोड़ा सा नमक डाल लिया है। नमक हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। नमक डालने से जो टमाटर है वो जल्दी से गल जाएंगे। पहले भी हमने राजमा को बॉईल करते हुए एक नमक डाला था, तो इसलिए हमने कम नमक डाला है। तो तीन से चार मिनट के लिए हमने टमाटर को ढक करके पका लिया है। तो आप देख सकते हैं ये टमाटर जो है अच्छी तरह से पक चुका है और इसमें से ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। तो एक बड़ा चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर डाल लिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल लेते हैं, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच हम इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं। इससे सब्जी का जो कलर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो है वो बहुत ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है। तो अब इसे हम एक मिनट तक के लिए चलाते हुए पका लेते हैं।
तो थोड़ी देर पकाने के बाद आप देख सकते हैं मसालों से ऑयल सेपरेट होने लगा है, यानी कि ये अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो लो फ्लेम पे हम इसमें दो बड़े चम्मच मलाई डाल लेते हैं। तो ये जो घर में हम दूध उबालते हैं उसमें जो मलाई आती है ये वही मलाई है। तो इसे बिल्कुल लगातार चलाते हुए हम इसे पका लेते हैं। इससे सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है और बिल्कुल ये होटल या रेस्टोरेंट में बनने वाली सब्ज़ी से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और दो मिनट के लिए हमने इसे पका लिया था। आप देख सकते हैं मसाले बहुत ही अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम इसमें डाल लेते हैं उबले हुए राजमा। तो राजमा के साथ हम उसका जो पानी था उसे भी डालेंगे, क्योंकि ये जो पानी है वो बहुत से ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है ये। तो इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ा और पानी डाल सकते हैं, पर मुझे ये ग्रेवी ठीक लग रही है, बहुत ज़्यादा ये गाढ़ी नहीं लग रही है मुझे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। तो ग्रेवी में हम बॉईल आने देते हैं। तो ग्रेवी में बॉईल आने लगा है तो इसे हम ढक देते हैं और छः से सात मिनट के लिए इसे ढक करके पकने देते हैं। तो फ्लेम को हमने मीडियम लो पे रखा है। तो अब ढक्कन को हटा लिया है हमने। आप देख सकते हैं सब्जी में बहुत अच्छा कलर आया है और इसमें ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। ये हमारी सब्जी बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। तो इसमें डाल लेते हैं कुछ धनिया के पत्ते। Rajma Ki sabji को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो इसे आप सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म चावल के साथ या फिर जीरा राइस के साथ, ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये Rajma Ki sabji की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन ज़रूर दबाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.